वेलकम इस वीडियो इस वीडियो में जानेंगे कोडिनेट जिमेट्री कोडिनेट जिमेट्री का section formula section formula for external division for external division यानि जब पॉइंट जैसे जब पॉइंट क्या हो बाहर की तरफ डिवाइड हो जैसे यह x1 यह x2 और यह y2 दो पॉइंट्स है ठीक है और जब इस इस लाइन को कोई पॉइंट बाहर की तरफ मतलब रेशियों में डिवाइड करता हो ए पी और पी एक पॉइंट है जो ए भी को एक्स्टरनल डिवाइड करता हो तो इसका माली जो कोडिनेट है एक्स और वाई है कि तो इसका इसका रेशियों क्या होगा करिए को है वे के भी बाई बी-वी को एक्स्टरनली एक रेशियों में डिवाइड करता है यह याह यह हमतल और बीपी, बीपी कितना है, एन है तो इसके लिए हमें इस पॉइंट को इस कोडिनेट को find करना है ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे जिस तरह से हमने internal division में किया था, उस तरह से इस में भी हम करेंगे, ओके, यह इस तरह से, ठीक है, ओके तो अब क्या करें गहां यह जो दूरी हो गया यह X1 हो गया ठीक है यह जो दूरी हो गया यह यहां से यहां तक यह Y1 हो गया यहां से यहां तक यह X2 है और यहां से यहां तक यह Y2 है ठीक है उसके बाद यहां से यहां तक क्या है X है और यहां से यहां तक Y है यहां पर देख रहे हैं आप यहां पर दो ट्रेंगल बन रहे हैं एक AB ठीक है एक बन रहा है बड़ा वाला है P और इसको मैं लीज़े A P Q और एक बन रहा है BP है यह न है तो BB यह स्लीक न गगед तो इन सिमिलर ट्रेंगल पी-ए-क्यू पी-ए-क्यू जब सिमिलर है तो इसके क्रिस्पोंडिंग साइड से बराबर होंगे यानि उनका रेशियो बराबर होगा तो हम लिख सकते हैं क्या हो बराबर है क्या हो जाएगा एक हो एक हम इसके एक ही रेशियो हो इसके एक ही किउभाई हो जाएगा जाएगा ही क्यूभाई PQ by PN इसके sides क्या होगा side का ratio भी बराबर होगा AP by BP कितना है M by N है AQ AQ कितना होगा X में से X1 minus करें जाए तो AQ निकल जाएगा तो हो जाएगा X minus X1 OK AQ X minus X1 BN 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 कैसे निकलेंगे X में से X2 को minus करेंगे तो BN निकल जाएगा X minus X2 उसी तरह से PQ PQ Y में से Y1 Y minus Y1 और PN PN कैसे निकलेंगे Y में से Y2 Y में से Y2 तो यहाँ पर एक तीनों के एकवल है तो पहले हम इसको लेंगे हमें X कोडिनेट पहले निकलना है तो पहले हम यह वाला लेंगे तो हो जाएगा चली इसको लेते हैं तो X minus X1 by X minus X2 is equal to M by N यह एक और यह Y minus Y1 by Y minus Y2 M by N ठीक है यह इसके बराबर और यह इसके बराबर तो इसके दिए हम पहले निकलते हैं तो XN minus N X1 OK M X minus M X2 XN M X को इधर लेंगे तो M X ठीक है और SORRY यह जो है इसको उदर लाएंगे और इसको इधर लाएंगे तो यह हो जाएगा M X2 इसको इधर लाएंगे और यह इहां पर है N X1 और यह M X और यह इधर लाएंगे तो X N ठीक है अब क्या खरेंगे इसको ऐसी लिखेंगे और इसमें x common है तो x m-n तो x कितना हो जाएगा x is equal to हो जाएगा mx2-nx1 by m-n तो यह x का coordinate हमें निकल गया अब निकलते हैं y का तो yn yn-y1n is equal to ym-y2m ठीक है और यह यह वाद उदर जाएगा ठीक है और यह इधर लेंगे तो y2m-y1n और यह इधर आएगा तो ym-yn ठीक है इसको सीरा कर देते है m y2-ny1 is equal to y common ले लेते हैं तो m-n ठीक है तो y कितना हो जाएगा m y2-ny1 by m-n तो यानि कि x कोडिनेट भी निकल गया और y कोडिनेट भी मेरा निकल गया तो यह पॉइंट कितना हो जाएगा x y point b है ना b कितना हो जाएगा x कितना है m x2-n x1 और m-n और m y कितना है m y2-n y1 और m-n तो यह जो है मारा section formula है for external division for external division के लिए ठीक है internal division में total plus था और external division में सिर्फ minus है यानि कि external और internal internal और external division में सिर्फ ही फर्क है कि internal में दोनों plus थे और external division में यह यहाँ पर minus हो गया ठीक है तो इस तरह से यह मैंने दोनों internal और external का बता दिया अब इस पर examples हैं और exercise है जो मैं आपको next student में बताऊंगा पताऊंगा धेंकू, तेंकू वहआ बतातों रहाता तना ता हूंगा टोनों दोना